अपनी सुंदरता को और बढ़ाने के लिए आज ही हमारा चैनल BeautyExperts सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। आज की इस वीडियो में एक हम बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन दूर करेंगे कि betnovate GM cream और betnovate N cream, ये देखिए betnovate N और GM, ये दोनों क्रीम्स किन केसेस में यूज होती हैं। मुझे बहुत से ऐसे कमेंट्स आते हैं, बहुत लोग पूछते हैं कि सर ये चीज बताइए कि betnovate N कब यूज करें और betnovate GM को कब यूज करें। तो चलिए आज इस कंफ्यूजन को दूर करते हैं। दोस्तों ये क्रीम जनरली आजकल देखा जा रहा है कि लोग इसको as a fairness cream use करने लगे हैं। तो प्लीज अगर आप betnovate N को as a fairness cream use करते हैं तो इसको यूज करना बंद कर दीजिए। सबसे पहले जानते हैं betnovate N किन केसेस में यूज होगी। betnovate N के अंदर जो GM से एक अलग केमिकल है वो है नियोमाइसिन। और देखिए इंटरनेट के ऊपर नियोमाइसिन के बारे में, ये है एक एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक का मतलब ये बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए यूज होगी ये वाली क्रीम। betnovate N को यूज करना है बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए। अब बैक्टीरियल इन्फेक्शंस क्या हैं मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए यहां पर ये बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होती हैं। अगर आपके शरीर के ऊपर इस तरह से कोई जानवर का काटना हो या कुछ और एलर्जी हो जाए, ये देखिए आपको दिख रहा है यहाँ पर, तो ये जो इन्फेक्शंस हैं सारी, ये सारी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हैं। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए आप betnovate N को यूज कीजिए। अब बात करते हैं GM के बारे में। GM के अंदर एन से दो साल्ट्स का डिफरेंस है। इसके अंदर एक साथ जो नियोमाइसिन है उसकी जगह पर यहाँ पर दो सॉल्ट्स डाल दिए गए हैं, एक जेंटामाइसिन, एक मिकोनाजोल नाइट्रेट। अब जेंटामाइसिन एंटीबायोटिक है जैसे कि नियोमाइसिन है, और मिकोनाजोल एंटी फंगल है। अब मैं दिखाता हूं, अगर GM को यूज करना है एंटी फंगल के केस में तो आपको GM को यूज कब करना है। यहां पर पहले देखिए मिकोनाजोल के बारे में। मिकोनाजोल जो है एक एंटी फंगल है और जेंटामाइसिन यहां पर लिखा है कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए है। अब फंगल इन्फेक्शंस क्या होती हैं? आपने कभी एक क्रीम के बारे में सुना होगा रिंग गार्ड। बहुत छोटे थे तब से ये क्रीम जो है इसकी बहुत ऐड आती है, ring guard. Ring guard cream जो होती है उसमें पता होता है कि जो रिंग की शेप में जो भी इन्फेक्शंस हैं उसके लिए वो गार्ड है। तो यही चीज GM cream भी करेगी, जो रिंग गार्ड करेगी। यहां पर देखिए जो भी इन्फेक्शंस गोले की शेप में, रिंग की शेप में है, यहां पर देखिए, और ये देख सकते हैं जो रिंग शेप में जो भी इन्फेक्शंस हैं वो सारी इन्फेक्शंस सही करने के लिए आप GM cream को यूज कर सकते हैं। और इस क्रीम का यूज बहुत सी लेडीज करती हैं अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स के लिए। उसके लिए यीस्ट इन्फेक्शंस होती हैं जिसके लिए लेडीज इसको यूज करती हैं। और अगर आप यीस्ट इन्फेक्शंस के बारे में इंटरनेट पर देखना चाहते हैं तो आप देख लीजिए, मैं इस वीडियो में आपको वो दिखा नहीं सकता, तो आप यहाँ पर गूगल पर सर्च कर सकते हैं यीस्ट प्रॉब्लम्स, लेडीज प्रॉब्लम्स, तो उनके लिए भी GM cream का काफ़ी हद तक यूज़ होता है।
तो अब आप देख सकते हैं कि ये दोनों क्रीम्स का यूज़ क्या है। ये एंटी बैक्टीरियल है बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए, जो कि यहाँ पर मैंने आपको दिखाई हैं इस तरह की इन्फेक्शंस, और ये एंटी फंगल है GM cream, जो कि यूज़ होती है रिंग टाइप की इन्फेक्शंस के लिए, और प्लस यूज़ होती है लेडीज़ की इन्फेक्शंस के लिए, जैसे कि यीस्ट इन्फेक्शंस स्किन के अंदर हो या वैगना के अंदर हो, तो उन प्रॉब्लम्स के लिए हम GM cream का यूज़ करते हैं। तो ये कन्फ्यूज़न रहता है जनरली लोगों में कि एन क्रीम को यूज़ करें या फिर GM cream को यूज़ करें। तो आज की इस वीडियो में मेरा बताने का आपको यही मोटिव था, ताकि आप सही क्रीम को सही टाइम पर यूज़ कर पाएँ। और अगर आपके दोस्तों में या आपकी फैमिली में किसी को नहीं पता इन क्रीम्स के बारे में, तो आप हमारी वीडियो उनके साथ व्हाट्सएप पर या फेसबुक पर शेयर भी कर सकते हैं। इसी तरह से हमारे चैनल में और भी ढेरों वीडियोस हैं जिनके बारे में आप जान सकते हैं। आप हमारे चैनल को एक बार विजिट कीजिए BeautyExperts को, और एक बार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको अगर इस क्रीम को यूज़ करने से दोनों में से कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, कमेंट बॉक्सेस में लिखिए, और हमारी वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, और हमारी वीडियो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकती है। एक अच्छे से टॉपिक के साथ दोबारा मिलते हैं। आप खुश रहें और हेल्दी रहें। Thank you so much.